नमस्ते दोस्तों, दोस्तों मैं सुमण शर्मा अपनी एक नई वीडियो के साथ फिर से आपके सामने दोस्तों इसमें मैंने मोटी हरी मिर्च का अचार बनाने की विदी बताई है और ये अचार बनता भी बहुत टेस्टी है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है उमीद है मेरी इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलेगा और पसंद आएगी पसंद आने पर लाइक का बटन प्रेस करें शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें धन्यवाद नमस्ते दोस्तों दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं मोटी हरी मिर्च का अचार ये मोटी हरी मिर्च का अचार बहुत टेस्टी बनता है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है और नहीं जादा ये तीखी होती हैं फिकी होती हैं और इन्हें तीखापन लाने के लिए थोड़ा सा हम इनमें लाल मिर्च डालते हैं सर्दियों में यह बहुत अच्छी क्वालिटी की आती हैं, तो हमें जरूर लाकर इन्हें जादा सा अचार डाल करके पूरे साल भार यूज़ करना चाहिए, ऐसी ही लाल मिर्च भी आती हैं, उसका भी मैं बाद में दिखाऊंगी, तो आप इन हरी मिर्च का अचार कैसे डाल सकते हैं, और उसकी क्वांटिटी को हम बढ़ा सकते हैं, मसाले वगरा जादा करके, वो भी मैं बार में दिखाऊंगी, अच्छा, तो आप यह सब से पहले इन दस हरी मिर्च के हिसाब से जो मसाले डालने हैं, वो हैं, यह सोप लिया है मैंने, सोप लिया है, वन टेबल राइ हम अंचूर पौडर भी डालेगे अंचूर पौडर डालेगे हम इसमें हाफ टेबल 지बुक्णे, हाफ टेबल sपून हाफ टेबल पौड इसमें 1ло-2 फिर के पीस लिए हिसे डालें गे हम हल्दी पौडर दालेंगे हम 3 तीस्पून तीन टीस्पून डाला अब डाल देते हैं इसमें लाल मिर्च पाउडर लाल मिर्च पाउडर इसलिए डाल रही हूँ मैं क्योंकि ये बहुत फिकी होती है और थोड़ा सतीखा पनीन में आ जाए तो बहुत टेस्टी लगती है तो इसमें मैं वन टीस्पून लाल मिर्च और यह कंब लगा, तो और दाल लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा सिर्खा बात में डालेंगे जब हम इसमें यह क् authent to Promb पहले हम यह सारे मसाले पीश लेते हैं के जाल में टाल कर gemeंवे जार्डर अबके तो हम इसे थोड़ा मोटा भी आपीश सकते हैं, यह मिर्चेत Karl अब हम बारिक भी अच्छा ही रहता है लेकिन थोड़ा मोटा ज्याद अच्छा लगता है अब इसमें हम डालेंगे इतना तेल जितना की आटा गुंते समय पानी डालते हैं उसी हिसाब से इस मसाले को मिला लेंगे तेल में मसाला मिला लेने के बाद इसमें हम डालेंगे हाफ टीस्पून सिरका यह सिरका बन टीस्पून हो गया है इसे अलग बड़तन में कर लेते हैं और ये बैस थोड़ा सा इतना सा सिर्का मैंने लिया है इसमें डालने के लिए इससे क्या होता है हाफ टीस्पून से भी हाफ टीस्पून डाला है मैंने इसमें और इसके डालने से हरी मिर्च लाल या हरी कोई सबी अचार डालो सालो साल चलता है अचार कभी खराब नहीं होता और थोड़ी सी खटापन भी आता है हरी मिर्च में तो इस ज्यादा अगर सिर्का यूज़ करें तो वो बेकार रहता है लेकिन थोड़ी मात्रा में अगर हम अचार को सही रखने के लिए सिर्का यूज़ करते हैं तो वो सही रहता है तो थोड़ा सा हमने सिर्का डाला है इसम सब में तीस नाफ टीाफ टीस्पून तिहाई भाग तो अब हम इनए इन हरी मिश के ये डंठल हटा करके ऐसे काट करके और फिर इन हरी मिश को उपर Sl стр का तो ऐसे क्याटेंगे ऐसे नीचे से जूड़ी रहेंगी ऊपर से हम काटेंगे और और फिर हम इनमें मसाले भर लेंगे, अच्छी तरह से भर सकते हैं मसाले आप, ऐसे सभी हरी मिर्च को ऐसे भर देंगे, तहले सारे डंठल काट लेते हैं, और फिर डंठल काट लेने के बाद सारी हरी मिर्च को ऐसे उपर से एक साइड से काट करके, इनमें ऐसे ही मसाले भरत तभी भरना है, नहीं तो अगर कम लगे तो आप इस टायम पे मसाले डाल सकते हैं, नमक या मिर्च, और सभी हरी मिर्च भर देने के बाद, जिन में कम रहता है, उन में डाल दे, अगर मसाला बचा है तो, लेकिन मसाला हमारा बिल्कुल पूरा पड़ा है, थोड़ा सा जार में डाल देंगे, ऐसे, पहले थोड़ा ही डाल करके देखें, अगर आपका टेस्टी और अच्छा बनता है, तो फिर ज्यादा अचा डालें, और इस मसाले को हम हरी मिर्च के उपर डाल देंगे, जो बचा है, थोड़ा सा ही बचा है, वैसे ये पूरा ही मसाला, इतना मसाला चाहिए हमें इन दस ग्यारा मिर्च के लिए, और अब हम इन्हें, इसमें तेल वगरा भी कुछ नहीं डालेंगे, पहले हम इसे तीन दिन बंद करके, जार को और धूप में रख देंगे, हरी मिर्च के अचार को तीन दिन हो गए हैं धूप में रखे हुए, और ये थोड़ा सा पानी सा आ गया है, ये जो नमक का होता है, ये पानी सा आ जाता है, और इसके बाद तीन दिन बाद अब हम इसे ऐसे हिला देंगे, हिला देने के बाद अब हम इसे क्या करेंगे, थोड़ी सी ये हरी मिर्च जो है, ये गल चुकी है, तीन दिन में मसाले के साथ गल चुकी है और अब हम इसमें तीन दिन के भाद इसमें तेल डालेंगे। और तेल इतना डालेंगे कि जो इन मसाले में ओर हरी म्रिच में अची तरह से मिल जाए ,्हथ से ज्यादा तेल नहीं डालेंगे, जो की इनमे अच्छी तरह से मिल जाए ये देखिए तेल नज़ा रहा है इतना ही तेल डालना है इसमें ज्यादा मात्रा में तेल नहीं डालना है और अब हम इसे धूप में फिर से रख देंगे ताकि ये तेल पक कर हरी मिर्च और मसाले के टेस्ट को बढ़ा दे तो दो दिन बाद फिर चेक करते हैं हम इसे सर्सों का कच्छा तेल डाल देने के बाद दो दिन तक हमने ने धूप में रखा है ताकि ये तेल पक कर इन मसाले और हरी मिर्च का टेस्ट बढ़ा दे और देखिए हरी मिर्च और भी ज्यादा इसमें राई की खुश्बू बहुत अच्छी आ रही है खटास आ रही है इसमें थोड़ी सी और ये हरी मिर्च का अचार खाने के लिए त्यार है तो इस तरह से आप ज्यादा मात्रा में भी इस अचार को बनाएं और कितने भी समय तक रख सकते हैं इसे बना करके एक बार में ये खराब नहीं होगा तो दोस्तों इसे आप इस तर इसे बना कर रोटी परोठे पूरी किसी के साथ भी खाएं चावल किसी के साथ भी खाएं और स्वस्त रहें